जोता वहाई वैनों से एवल इतना सफनिवेधन है कि जिस जमीन को जिस जाएजयत को आप बनाना चाहते हैं , जिस प्लांट को आप निरमित करना चाहते। कहीं होने किराय के मकान में रेते थे थे तो अच्छा रेते थे ejercnd जब से घर बनाया प्रवेश कजा तफने 25 बार वास्तु सास्त्री वालों को बुला लिया, उसने यहां से सीडी तोड़ दो, यहां से बना दो, यहां से बना दो, यहां से बना दो, यह पीछे से रस्ता कर दो, यहां से बना दो, इमानदारी से कहना, पहले के समय में क्या वास्तु सास्त्री होते थे, नहीं, घर के ब पर संक्राइब मृत उन्हें उसके बाद के अनन के उनुष मॉथ हूए उसके भी हमेशा रोना केवल सुकह होता है जरासा घर में चारा लोग पर चारों के और संट मुं भघोने लुकुम्य आसे को तो तया है 싶 गया कहां जाते लोगों को नगए को पर अंग करेद गुरूटी है कारन एतना आज़ पुआ है आमेढ से मतान का दिर्मान कराया वाह्स तूची को बुनाया इंजीनियर को बुलाया सब खेकेगार को बुलाया सब को बुलाकर मकान प्लाट जमीन जाइदा सब दिगवाया पर आपने उस घूमी पर पदम कुराण करती है धेनु मानस करती है इसकंद कुराण करती है कि उस प्लाट पर आपने तीन दिन तक एक गउमा तक नहीं बांदा तीन दिन तक एक गाय को उस प्लाट पर बांग कर चारा खिलाते हैं ना वास्तु सास्त्री को बुलाने की जरुवत पड़ती हैं ना कभी सम्रद्धी की ना सुक्की जरुवत पड़ती हैं जो कि गाय उस जगा से सारी इंद्रियों को आनंदित दे कर सुख प्रदान कर देती है उस जगा के सारी रोग बिमारी तश्ट तकलीप दुख को गौमाता खीची गौमाता आँ जैसे जगत में कोई नहीं हो सकता हाथ में नहीं बांगती को ए हम भजी कर दोगे तो एंग कर भीस स्विंट पर ही मिले कोई घड़ी कोई गड़ी नहीं मांती पिर भी समय पर आ जाती है क्यों कि भगवान ने उसको ऐसा बनाया है 33 स्कोटी देवताओं ने उसमें इस सब्राजमान कर कर दिया है असका एक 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 अंश जीव का असोसरी को बुला ले हम यह बता वहां यह प्रशाइब पर चलो तो चलो किसी पाबाजों क्या पोज रहा है जो इसा गूंगों के बता था और उसकी जाकर पूछ लिया बताओ बाबा-जी हमारे घर में सांती नहीं तो बाबा जी एकी बात बोले तेरे घर का है जिसने कुछ कर दी अब इसको यहां गाया पंदरा दिन पहले मेरी जठानी से लड़ाई हुई थी उसी नहीं कुछ कर रहा होगा अब बताओ बाबा जी ने आपस में ऐसा बीजबो दिया कि घर और जु में किसी की सामर्थता नहीं है कि कोई आपका बुरा कर दे किसी की सामर्थता नहीं कि संसार में किसी की सामर्थता नहीं कि आपका बुरा कर दे बस आपका बुरा आपका किया हुआ कर्म करता कोई दूसरा नहीं कर से एक निबू गिर गया धरवाजे पे तो 14 दिन तक नहीं नहीं आई सीसी टीवी केमरे में देखो कुन पठके गया मेरे को तो तीन दिन से संग का हुरी पड़ोसन थे अब बता जब केमरे में देख लिया तम मालूम पड़ा विचारा साइकिल वाला सब्जी लेके जा रिया था उसके घर पे और निबू पोले थीन से तपक बिया केवल एक दिवाल ऐसी होती है जहाँ पर हनमान जी का चित्र लगाया जाता है चाहे तुम परवत उठाने वाला चित्र लगाओ अनमान जी का चाहे बेड़े हुए लगाओ चाहे रमाइन पढ़ने वाला लगाओ चाहे लच्वन को संजीवनी देने वाला लगाओ चाहे मोन मुदरा में लगाओ चाहे स्तूती में लगाओ चाहे भजन में लगाओ हनमान जी का कोई भी चित्र लगता है तो ना पूरा में लगेगा ना पश्ची में लगेगा ना दक्षिन में लगेगा हनमान जी का अगर चित्र लगता है तो उत्तर की दिवाल में दक्षिन करते हुए currently ऐसको आओध ही कि यह से पूर्बज़ों के चित्र को पिट्रों की चित्र फो गये हुए हमारे जीवों के चित्र को जक्षिण में विराजमान किया जाए उसी तरह हण्मान कुद्धर में विराजमान खरтора करकर दृष्टी भी दक्षिन में कर दी ना है कि हम माराज है कि अग्षण फोटो कि दुल भी कि दोड़ीन gitu कि उत्तरषामें लागा बढ़े जतारी दक्षण की ओर उनकी द्रिष्टी होना चाहि है ढरें कंध मुख होना चाहि है क्यों महाराज अगर व्यक्ति के जीवन में कोई बिमारी आने वाली है व्यक्ति के जीवन में कोई रोग आने वाला है व्यक्ति के जीवन में अगर कोई परिशानी आने वाली है व्यक्ति के जीवन में कोई एक्सिदेंट का योग भी बनने वाला है तो शास्त्र करता है वो यह यहां संपून परिवार के साथ यमराज अपने आनंद में निवास परता है और जब हमारे गर में हम यह नहीं करें कि आप धनमान जी का फोटो लगा हम यह भी नहीं करें आपके घर में हो और आपने अगर विराजमान करकर रखा एक किसी दिशा में तो हमारा तो निवे दंगाएगा अभी तक आपने अगर जैसा रखा रखा पर एक बार दिशा बदल कर दिखना कि रोग बिमारी घष्ट दुख तकलीफ में आपको लाप मिला कि नाम लागा हनमा कि अच्छा कितनी विप्रित्ता वो भी आप जिरत जानियांगा माराज कि शंकर भगवान के ऊपर जो जल चड़ाया जाता है उसकी जलाधारी उत्तर में जाता है कि अच्छा कि लोगों को तो आज भी तुलसी उतारना तक नहीं आता कि तुलसी का दल के सोता रहा है कि कई जगा तुलसी के क्यारे के नीचे शंकर जी कर शिवलिंग रख दिया जाता है महारत नहीं ध्यानित बस चलता है इसमरण अभगवान शिवका जो जल जारह है वो उत्तर की और गारह और हनमान जी को उत्तर में विराजमान करकर मुख दक्षण की और कर दिया है प्रवल दिशाओं में उत्तर और दक्षण महारत ये जो दो दिशा है इनको साथने के लिए फेर देयोता अगे नहीं कमड़ीं हो को eh अगर इन दिशाओं को कुई साधने वाला है तो किभल को देवदीदें वह हमादेव ही होसका काल काहरन लोजा मघम काली हूब हुना जुरण कर यह कवतार हैं मढग मरड़ हनमाद्जी से त्लाइक गच्छन की और दिशाफर समालिए शिव जी कहते है मेरा जल जब उत्तर की और जाएगा तो इस दिशाफर में समालिए चिंता ना करिए